हे फ्रेंड्स, देखिए आज जिस कंपनी के बारे में हम बात करने वाले हैं वो हमारी semiconductor और नेटवर्किंग के क्षेत्र में और मेडिकल के क्षेत्र में कंपनी काम करती है। साथ साथ टेलीकम्युनिकेशन में भी ये कंपनी काम करती है। तो जानेंगे इस कंपनी के बारे में, लेकिन उससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। और देखिए बहुत मेहनत लगती है ऐसे अच्छे स्टॉक ढूँढने के लिए, तो इसके लिए एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और हम ऐसे ही वीडियो आपके लिए इस चैनल पर लाते रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, जान लेते हैं कौन सी कंपनी है ये। देखिए कंपनी के अगर प्रोज जानें तो कंपनी जो है 101% की सी ए जी आर से पिछले पाँच सालों में प्रॉफिट कर रही है और साथ ही साथ कंपनी लगभग लगभग डेब्ट फ्री भी है। देखिए 1400 करोड़ की ये कंपनी है, सॉरी 1100 करोड़ की, और करंट प्राइस इसका इकहत्तर रुपये का है। हाई देखेंगे तो एक सौ एक रुपये और लो चालीस रुपये दस पैसे का है। बुक वैल्यू है चार पॉइंट बावन की और पी है एक सौ तिरानवे, तो पी थोड़ा सा महंगा है। फेस वैल्यू जो है आपको ये स्प्लिट होते हुए भी दिख सकता है शेयर इन फ्यूचर। अगर इसके हम कुछ पीयर कंपैरिजन देखें तो टाटा इलेक्सी, L N T technology, माफासिस और ये कुछ कंपनियां हैं, ओरेकल फाइनेंस वगैरह, ये कंपनियां इसकी कॉम्पिटिटर हैं। देखिए क्वार्टरली सेल्स अगर देखते हैं तो जो कभी तेईस की होती थी 2020 में, तेईस करोड़ की जून क्वार्टर में 2020 के, वो अब जाके उनचास करोड़ की हो चुकी है सितंबर 2022 के क्वार्टर में। हमेशा देखिए बढ़ी ही है, तेईस सेवेंटी नाइन था, फिर ये तेईस तिरासी हुआ और फिर सत्ताईस, फिर तीस, तैंतीस, कुल मिला के बढ़ती ही चली गई है। कुल मिला के अब हो गई है उनचास पॉइंट पंद्रह की। अगर प्रॉफिट देखते हैं तो कंपनी देखिए पहले लॉस देती थी, लॉस में थी कंपनी, लेकिन यहाँ से कंपनी प्रॉफिट में आना शुरू हुई और अब जाकर कुल मिलाकर प्रॉफिट में ही है लगातार कंपनी। और ईयरली अगर हम देखें, और हाँ पहले सी ए जी आर वगैरह देख लेते हैं इसका, तो शानदार है। देखिए ये देखेंगे आप स्टॉक का जो शेयर प्राइस बढ़ा है वो पैंतीस, पिछले दस सालों में पैंतीस से, पाँच सालों में ग्यारह से और तीन सालों में छिहत्तर परसेंट से और इस साल भी इकसठ परसेंट से बढ़ा है। और देखिए प्रॉफिट ग्रोथ देखते हैं तो ये है पिछले दस सालों में दस परसेंट से, पाँच सालों में एक सौ एक परसेंट से, पिछले तीन सालों में इकतीस परसेंट और इस साल है सात सौ ग्यारह परसेंट की। और यही अगर हम सेल्स ग्रोथ देखें तो पच्चीस परसेंट, फिर इकतीस और तीन सालों में पच्चीस परसेंट से और इस साल उनतीस परसेंट से सेल्स बढ़ रही है कंपनी की। लास्ट में बात करते हैं देखिए बैलेंस शीट में, तो इसमें रिजर्व जो कभी माइनस में हुआ करते थे अब वो हो गए हैं इकतालीस करोड़ के प्लस में। और कर्जा देखेंगे तो कर्जा भी थोड़ा सा कंपनी का बढ़ा है, बयानवे करोड़ है, लेकिन ग्यारह सौ करोड़ की कंपनी है, साढ़े ग्यारह सौ करोड़ की, तो इसके सामने ये बयानवे करोड़ बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखता है, ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री ही कंपनी हुई। एक थोड़ा सा माइनस पॉइंट देखिए यहाँ दिखाई देता है प्रमोटर होल्डिंग में। प्रमोटर्स ने जो है अट्ठावन पॉइंट एटी नाइन की थी 2019 में, लेकिन अभी थोड़ी सी इसने कम की है, तो थोड़ी सी लगभग तीन परसेंट के आसपास कम की है प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग। और पब्लिक के पास है इसमें देखिए चौवालीस परसेंट की।
चौवालीस पॉइंट पिचासी की, मतलब पैंतालीस परसेंट के लगभग है। और इस पब्लिक में भी अगर हम देखें नीचे तो कुछ बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स हैं। ये हैं वेंकटा सुन वेंकटा सुधाकर, ये हैं, इनके पास है लगभग चार परसेंट। और ये है सोलवेल सर्विसेज, ये कोई कंपनी है, इसके पास है one point seven seven percent की। तो ज़्यादातर जो होल्डिंग है पब्लिक में भी ये कुछ बड़े लोगों के पास ही है। लास्ट में देखिए कंपनी का नाम देखते हैं। कंपनी का नाम है moschip technology Ltd. और देखिए ऐसी कंपनियां थोड़ा सा रिस्की तो हैं क्योंकि मार्केट कैप बहुत कम है, लेकिन आने वाला फ्यूचर जो है कंपनी का अच्छा हो सकता है। और देखिए कंपनी का अगर हम ये रेवेन्यू देखें तो सेगमेंट वाइज देखें 2022 में देखिए अट्ठासी परसेंट जो है ये हमारा semiconductor सर्विस से ही आया है और सिर्फ 12 परसेंट ये बाहर से आया है। बात करें रेवेन्यू की तो इसमें जो है सैंतालीस परसेंट बाहर से विदेशी से विदेश से आया है और तिरपन परसेंट रेवेन्यू डोमेस्टिक है कंपनी का। तो कंपनी लगभग फिफ्टी फिफ्टी परसेंट ही बैलेंस करके चल रही है, आधा भारत में और आधा विदेशों में करती है। फोर जी और फाइव जी की सर्विस भी कंपनी देती है। देखिए four two G sorry two G और फोर जी की, तो ये फाइव जी के लिए भी इक्विपमेंट बनाएगी कंपनी, क्योंकि इसी के इक्विपमेंट ये बनाती है। इंटरनेट में भी कंपनी जो है सर्विस प्रोवाइड अपनी कराती है। तो दोस्तों देखिए वीडियो जो है एक नॉलेज पर्पज़ के लिए था। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।